हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको स्वीट पोटाइटो वाइन के बारे में बात करूँगी ये कितने तरह के होते है माझने से कितना तरह का इसका कलर होता है और इसे हम गटिंग से कैसे लगाएं और इसमें क्या हम खाद वगएर डालें तो मेरे पास ये तीन तरह का स्वीट पोटेटो वाइन हैं देखिए यह जिए गोल्डेन है यह जोल्डिन है और इसे मैं हैंगींग लगाए हूँ देखें गमले में यह में यह यह मेरोन है डार्क है बलैकी टाइप सिन ब्लैक है नहीं डेकिन तर्क मेरोन रहता है यह देखने से यह आपको ब्लैक लगेगा देखें और एक परपल है मेरे पास देखें एक परपल है जो पहले परपल होता है छोटे-छोटे इसके लीफ होते हैं तोरे बहरीगेटिट होते हैं और बाद में यह हरे हो जाते हैं पहले परपल रहते हैं शुरू में टी पुराने होते जाएंगे यह भेरिगेटेट परपल और ग्रीन होते जाते हैं देखें तो यह मेरे पास तीन तरह के बुल यह हैं क्या करते हैं स्वीट पुटाइटो वाइन है और मैं इसी का एक यहां देखें दोनों को मिला करके साथ में लगा दी हूँ घी जो ब्लैक हare इसे में स्टिक के सहार मैंने खुद बनाया है नारियल के छिलके से और जाली से मॉचरजानी के जाली तो इसे में देखें दूसरे कितनी अच्छे लगते हैं यह मैं तीन चार मAhन महीने पहले हिलाई हूं और इसके पत्ते बढ़े बढ़े में लगाईंगे इसके बढ़े बढ़े होते हैं आपहने थोणा थोदा बढ़े लगाया हैंना में लगा विली है कि वालम बढ़े व्यूंद कि यह ज़्हुना शोरण energy दोद्य को उतने बड़े नहीं है, इतने बड़े ये पॉट में है, तो इसे कैसे लगाया जाता है, इसे कटीन के द्वारा, देखें जैसे, यहां यह जैसे मनी प्लांट आप लोग लगाते हैं, जैसे यहां का पत्ता निकाल दें, और यहां इसको कट करके, और नीचे जमीन में लगा आप गमले में लगा दें, सबका जैसे यह है, तो यह थोड़ा नया नहीं लगाएं, थोड़ा पुराना लगाएं, जैसे जो पुराने डाल हैं, जो देखें, इसमें से, जैसे एक लीफ जैसे मनी प्लांट का लगता है, कि एक लीफ, एक दो लीफ का हटा दें, और उस नो मैं तो नरसरी से ही लाई हूँ, क्योंकि यह मिलता नहीं है किसी के आहां बहुत कम देखने को मिलता है. तो मैं इसे नरसरी से लाए हूँ तो आप लोग भी इसे लगाए और खाद में इसे बर्मी कमपोस्ट या गोबर की खाद भी आपने इसमें तो कोई फ्लावर आएगा नहीं जो आप फ्लावर का फास फोरा सो अगयरा ये सब डालिएगा ये सब तो इसमें ज़रूरत नहीं है इसको ग्रीनरी चाहिए तो इसको गाए का गोबर का जो खाद होता है या बर्मी कमपोस्ट ये सब है और पारिश के समय में एक दो दाना यूरिया का डाल दें ऐसे नहीं डाले नहीं तो ये चल रहेंगे पारिश के समय इसको यूरिया का जाना एक दो डाल देंगे तो इसके पते और ग्रीन हो जाएंगे और नहीं तो 1990-1919 है तो आप वो डाल दें तो इसके पते अच्छे रहेंगे तो यही है और मेरा वीडियो आप लोग देखते हैं तो जदी अच्छा लगता हो तो लाइक कर और सब्सक्राइब भी कर दें, तो मैं और वीडियो और उत्सा के साथ बनाऊंगी, तो आज मैंने आपको स्वीट पोटेटो वाइन के बारे में बताया, ये मैं हैंगिंग में देखें, तीनों लगाई हुई हैं, देखें, मैं तीन हैंगिंग में लगाई हैं, और इसी से कटिंग ले करके, मैं दो कटिंग ले करके, ये छोटे से ये सताथिंची के पोट है, इसमें मैंने लगाया है, दोनों को मिक्सिंग करके, तो ये बहुत अच्छे अभी चल रहे हैं, और अच्छे लगते हैं देखने में बहूत खुब्सूरत, और ये सालो भर रहते हैं, आप इसका कटिंग एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे करते जाईए, ये से पुराना पेर होता है, तो दिक्कत होता है, आप जैसे उगलने लगता है, उसका ज्यादा हो जाता है, रूट वगरह ज्यादा हो जाता है, तो इसलिए इसको ना एक से दूर, दूर से तीन करते र नेया पेर बनते रहे, तो यही है,